गुड इवनिंग एवरीवन, जल्दी जल्दी से सारे लोग ज्वाइन कर लें ताकि हम लोग स्टार्ट कर सकें आज की क्लास। जितना जल्दी हो सकता है सारे लोग स्टार्ट कर दें। गुड इवनिंग, जल्दी जल्दी से सारे लोग ज्वाइन। आप लोगों की क्लास लाइव स्टार्ट हो चुकी है, जितना ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़ेंगे उतना अच्छी बात है। Anshi good evening, Harveer good evening भाई। अच्छा, सब लोग सबसे पहले ये बताएंगे कि वॉइस क्लियर आ रही है, किसी तरीके की कोई रुकावट तो नहीं है किसी चीज से? सबसे पहले सारे लोग ये बताएंगे। Good evening Ankit, good evening Anshika. देखो जितना ज्यादा से ज्यादा हो सकता है आप लोग शेयर करें, जितने ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़ेंगे उतने अच्छी बात है अपने लिए। जल्दी से जल्दी जुड़ो, पहले सारे लोग, सारे लोग जुड़ जाओ, उसके बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे। All clear? Good evening Shraddha. चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग आपको बताने वाले थे कि, अ, कैलकुलेशन के शॉर्टकट्स को कैसे यूज करते हैं, है ना। यही तो मैंने आपको बताया, कैलकुलेशन के शॉर्टकट्स के बारे में हम लोग बात करने वाले थे कि कैलकुलेशन के शॉर्टकट्स को कैसे यूज करेंगे। calculation shorttricks के बारे में हम लोग बात करने वाले थे, शॉर्ट ट्रिक्स के बारे में बात करने थे, और बहुत सारी एक एक करके, मतलब एक दो नहीं, बहुत ढेर सारी शॉर्ट ट्रिक्स आज हम लोग करने वाले हैं, मतलब एक दो नहीं, बहुत ढेर सारी। तो एक एक करके पहले सारे लोग साथ में जुड़े रहेंगे, और जितने लोग अभी तक जुड़ चुके हैं सबसे पहले लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, लाइक, लाइक करते रहें सारे लोग।
चलो, तो सबसे पहले जब, गुड इवनिंग आस्था बेटा, है ना, सेजल गुड इवनिंग बेटा। सबसे पहले जब हम लोग कैलकुलेशन की शॉर्ट ट्रिक्स की बात करते हैं तो आज हम लोग सबसे पहले बात करेंगे एडिशन की। एडिशन का मतलब योगफल की, कि योग करने के लिए हम लोग अगर हमको किसी भी चीजों को जल्दी जोड़ना है तो कैसे जोड़ेंगे, योग करना है कि तो, तो कैसे करेंगे। बस वैसे जो नॉर्मल टेक्निक्स हैं वो सबको पता है, जो नॉर्मल टेक्निक्स होती हैं वो लगभग लोगों को पता है। तो जैसे हम लोगों को सपोज करिए छोटे नंबर से उठाते हैं कि 27 और 29 को जोड़ना है सपोज करिए, तो एक्चुअल ये टफ नहीं है लोगों को। टफ क्यों नहीं है कि आप कैसे जोड़ते हो, अगर इसको जोड़ोगे तो 9 7 16 हाथ से लगा 1 2 2 4 और 1 5 56 आ जाता है। आप ऐसे ही करते हो सारे लोग, लगभग लगभग सारे लोग जो करते हैं वो इसी तरीके से करते हैं। हम बता रहे हैं अब आप इसको करोगे कैसे, आप क्या करोगे, इसको 20 मान के और इसको 20 20 40 जोड़ लीजिए और 9 7 16 जोड़ दीजिए, 40 16 कितना हो गया 56। आप क्या करोगे, आप क्या करिए, दहाई दहाई के अंक को पूरा पूरा नंबर मान के जोड़ लीजिए कि 20 20 हमने कितना मान लिया 40, और 40 में ये 9 7 16 छोड़ा जोड़ दिया तो कितना हो गया 56 हो गया। इसको, इसको याद रखना है, नहीं समझे? जल्दी से बताओ ये समझ में आई बात कि हम क्या बताना चाह रहे हैं आप लोगों को, जल्दी बताओ ये समझ में आया क्या हम जो बताना चाह रहे हैं ये समझ पा रहे हो आप लोग? गुड इवनिंग दिव्या, गौरव, श्रेया, ये क्लियर हो रही है बात, ये जो मैं आपको बता रहा हूं ये बात आपको क्लियर हुई? जल्दी से बताते चलिए आप लोग। अच्छा चलिए, अगर यहां से अगर हम लोग ये कर रहे हैं तो जैसे थोड़ी देर के लिए एग्जाम्पल के तौर पे अगर हमने ये ले लिया सेवेंटी टू प्लस एटी नाइन, जल्दी से जोड़ के बताइए इसको क्या आएगा। तो ऐसे केसेस में 70 और 80 को जोड़ा ये 150 हो गया और 9 2 11, 150 और 11 को जोड़ा तो 161। अगर इस तरीके से आप जोड़ेंगे तो आप जो calculation speed है वो आपकी ऑटोमेटिक इंप्रूव होने लगेगी। जैसे एग्जांपल के तौर पे मैंने ले लिया कि 97 प्लस 89, अब हमको ये जोड़ना है। अब हमने जोड़ा 9 8 17 170 और 9 7 16, 170 और 16 को जैसे ही जोड़ा तो ये 186 हो गया। देखिए धीरे धीरे नंबर्स को मैं आ, आ, बड़ा करता चला जाऊंगा। ये नब, जैसे ही 97 और 89 को आपने जोड़ा तो आप क्या करिए 9 8 17 को जोड़ लीजिए, 170 और 9 7 16, 170 और 16 को जोड़ा तो 186 हो गया। ये जैसे यहां से मैंने ले लिया 375 और बता दिया चार सौ उन्यासी। देखिए ये जोड़ना है, कभी बिल्कुल भी टिपिकल नहीं है। ये चार तीन सात सौ हो गया, सात सौ हो गया। इसके बाद जैसे ही आपने सात सात जोड़ा तो 140 ये हो गया, 70 और नौ पांच चौदह हो गया। ये 840 और 14 800 कितना हो गया चौवन। ये आप वैसे भी जोड़ोगे तो जल्दी हो जाएगा। ये आप क्या करोगे, अभी मैं लिख के कर रहा हूं, ये आप डायरेक्ट करोगे कि चार तीन सात सौ, सात सौ, एक सौ चालीस, आठ सौ चालीस और चौदह आठ सौ चौवन। नहीं समझ में आया ऋषभ गुड इवनिंग भाई, पहले ये बात क्लियर हुई जल्दी से बताओ।
जल्दी से बताइए, ये बात क्लियर हुई? अगर इस पे हम आपको एक Question देते हैं तो आप करके देखना कि मैंने दे दिया कि 298 प्लस 187, जल्दी से आप ऐड करके बताओगे सारे लोग कि इसका आंसर क्या आएगा। जल्दी से ऐड करके बताओगे कि इसका आंसर क्या आएगा। जल्दी से आप आंसर बताएंगे इसका कि क्या आएगा। बहुत तेजी आप इसका आंसर बताएंगे सारे लोग, और बिल्कुल भी जैसे आपको आता है वैसे नहीं जोड़ेंगे, जो हम आपको सिखा रहे हैं आप उस तरीके से जोड़ेंगे इसको। हाँ बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आप क्या करेंगे, दो एक तीन सौ नौ आठ सत्रह, तीन सौ और सत्रह चार सौ सत्तर और पंद्रह जोड़ दिया तो ये कितना हो गया आपका चार सौ पिचासी। देखिए कितना तेज एडिशन किया जा सकता है अगर आप इस तरीके से ऐड करते हैं तो। जैसे और बड़ा नंबर लिया मैंने कि चार हजार आठ सौ उन्यासी कर दिया और आठ हजार सात सौ पचहत्तर कर दिया। अब सपोज करिए इसको आपको ऐड करना है, है ना। जल्दी जल्दी से आप लोग ऐड करते चलिए। अब जब इसको जोड़ेंगे आप, जल्दी से ऐड करके बताइए इसका आंसर क्या होगा। पुष्पेंद्र मेरा छोटा भाई है, जिस रवेंद्र रावेंद्र सिंह, तो पुष्पेंद्र मेरा छोटा भाई है और बहुत टाइम से और बहुत अच्छा पढ़ाता भी है, तो उसके लिए दो लाइनें हम अक्सर क्या हमेशा ही बोलते रहेंगे, बहुत अच्छा बंदा है। ठीक है, इसका आंसर बताइए आप लोग, बिल्कुल ऐड हो जाइए, है ना। देखिए कितने आसानी से आप ऐड कर सकते हैं। यहां से आपको एक तरीका बेसिक सबको पता है कि नौ पांच चौदह हासिल लग गया एक, और सात सात चौदह एक पंद्रह हासिल एक, आठ सात पंद्रह एक सोलह हासिल एक, आठ चार बारह एक तेरह, तेरह हजार छह सौ चौवन, ये सब लोग निकाल सकते हो। बट हम बात कर रहे हैं यहाँ पे थोड़ा सा एडवांस तरीके से निकालने के। तो ये आठ चार बारह हजार ये हो गया और ये हो गया पंद्रह सौ, बारह हजार और पंद्रह साढ़े तेरह हजार हो गया, और सात सात जोड़ेंगे एक सौ चालीस, तो तेरह हजार जहां से एक सौ चालीस जोड़ेंगे, जैसे ही वहां से आप क्या कितना जोड़ चुके हैं कि भैया आठ चार बारह हजार तो यही हो गया था हमारा, और आठ सात पंद्रह सौ तो ये हो गया। अब हमको एक सौ चालीस के बाद ये चौदह और जोड़ना है। जैसे ही आपने सबको जोड़ा तेरह हजार छह सौ चौवन। कोशिश करो कि ये मन में जोड़ने की, जितना जल्दी आप इसको मन में ऐड करेंगे उतना फायदा है आपका यहां से।
UPSC, UP triple SC math, PET की मैथ कब से पढ़ाएंगे? तो जल्दी से हम आपको बता दें कि ट्रिपल एससी के पेट में कुछ नहीं है, सिर्फ डीआई का खेल है रहेगा, तो वो डीआई की कुछ क्लासेस हम आपकी ले लेंगे, आप वहां से कवर कर लें, क्योंकि बीस Questions, 20 से 30 Questions जो आते हैं मैथ में पेट में वो डीआई के आते हैं, तो वो हम आपके कवर करवा देंगे कुलदीप जी। ठीक है, तो ये बात कर रहे हैं एडिशन की, और आगे चलेंगे, अगर हम लोग और आगे चलें, जैसे हमने बात कर दी कि 976 प्लस 898, अब हमें इसको जोड़ना है, तो जल्दी से बताइए जोड़ के कि इससे क्या आएगा। गुड इवनिंग निशु, जल्दी से बताइए इसको जोड़ के क्या आएगा। देखिए कितनी जल्दी आप जोड़ सकते हैं, नौ आठ सत्रह सौ और नौ सात सोलह, सत्रह सौ, और जैसे ही देखा आपने एक सौ साठ तो अठारह सौ साठ, आठ छह चौदह, अठारह सौ कितना हो गया, चौहत्तर हो गया। आप बड़े प्यार से जोड़ सकते हो, कभी गलती का गुंजाइश नहीं है अगर आपने ये सीख लिया तो। हाँ लाइव शुरू कर दीजिए, बहुत जल्दी मैंने सब चीजें शुरू कर दी है। चलो अच्छा, ये बात क्लियर हुई आप लोगों को, 1874 कैसे आया? तो बात हम लोगों ने की कि ऐड करने के लिए जो शॉर्टकट्स यूज करते हैं वो क्या यूज करते हैं, तो मेरे हिसाब से आप लोगों को ये बात क्लियर हो गई। अच्छा, ऐड करने के बाद अब अगर हम लोग आगे बढ़ जाएं, अब बात करें सब्सट्रैक्ट करने की। अगर हम लोग बात करें, थोड़ा सा ध्यान से समझना, सब्सट्रैक्ट करने की, घटाने की बात करें तो घटाना क्या होता है कि आ, दोनों तरीके से, कि आप एक बेसिक तरीका तो जानते ही हैं घटाने का, कि अब आपको हमने 953 से घटाने को दे दिया। पहले आ, इसको घटाने से ज्यादा जरूरी है कि हम आपको ये बता दें कि जैसे सपोज करिए आपको 2000 में से 193 घटाना है, सपोज करिए अगर आपको 2000 में से 100, आकर्ष, आकर्ष बढ़िया भाई, है ना, अगर आपको 2000 में से 193 घटाना है या इस तरीके के नंबर्स कभी घटाने, तो इनका एक बहुत प्यारा शॉर्टकट होता है, सारे लोग ध्यान से समझना। आप क्या करोगे, इसको घटाने से बेहतर है कि इसका कॉम्प्लीमेंट्री बनाओगे। इसका कॉम्प्लीमेंट्री कैसे बनाते हैं कि आप क्या करोगे, लास्ट वाले डिजिट में ऐसा जोड़ना कि ये आपका जो बन जाए, ये 10 बन जाए। तो 3 में कितना जोड़ेंगे, 10 बन जाए 7। 3 में कितना जोड़ा, 10 बन जाए 7। अब 9 में कितना जोड़ेंगे, अब सिर्फ लास्ट वाले को 10 बनाना होता है, बाकी सबको कितना बनाना होता है, 9 बनाना होता है। तो इसको कितना जोड़ेंगे, जोड़ेंगे 0, इसमें कितना जोड़ेंगे 8, और बाकी बचा कितना 1। भाई अगर 2000 है तो 1 कम हो जाएगा तो कितना बचेगा, 1807। हम फिर से बता रहे हैं कितने आसानी से आप इसको कर सकते हैं, जल्दी से देखिए सारे लोग। ये पहले बताओ ये क्लियर हुआ, और एक दो और समझाएंगे तो अच्छे से समझ पाओगे आप।
इसको कॉम्प्लीमेंट्री मेथड बोलते हैं ना। जैसे एग्जांपल के तौर पे हमने पांच हजार में से सपोज करो हमको पांच हजार में से घटाना है दो हजार आठ सौ तिरासी घटाना, सपोज करो ये घटाना है ना, तो हम आपको बता रहे हैं इसको घटाने का शॉर्टकट क्या है। आप क्या करो, इस तीन में कितना जोड़ोगे कि दस बन जाए, आप सात जोड़ लो। तीन में कितना जोड़ोगे है ना, सात जोड़ लो। लास्ट वाले को दस बनाना है, बाकी सबको नौ बनाना है, और तीन में सात जोड़ लिया, आठ में एक जोड़ लिया, आठ में एक जोड़ लिया, चार में दो कम कर दिया, ये आपका आंसर आ गया। जल्दी से ये बताओ क्लियर हो रहा है? सब लोग ये बताएंगे क्लियर हुआ ये पॉइंट? बहुत अच्छी बात है, क्लियर हुआ तो। प्रांशी, खुशी, सुमित, चलिए देखिएगा एक घटा के बताएंगे आप। पंद्रह हजार में से सपोज करिए आपको चार हजार तीन सौ उन्नीस घटाना है, और कितने प्यार से आप घटा सकते हैं ये आप देखिए। आंसर मुझे एक एक का चाहिए, सभी लोग आंसर निकाल के बताएंगे, सभी लोग जल्दी से आंसर निकाल के बताएंगे इसका। जितना जल्दी हो सकता है आप आंसर बताओ इसका क्या आएगा। हाँ बढ़िया नितिन, अंकित, देखिए जो आपको बताया जा रहा है अगर आप वो फॉलो करेंगे तो सच में बहुत इजी चीज है। आपको क्या करना है, सिर्फ लास्ट वाले को दस बनाना है, बाकी ऐसा जोड़ना है कि नौ बन जाए। आ, सुमित बेटा गलत बता रहा हूँ, दस हजार छह सौ अस्सी। रमन बढ़िया, रोहित अच्छा है, आ, वैष्णवी ठीक है बेटा, सेजल सही बता रही है, तान्या बढ़िया बेटा, नेहा का भी सही है। अब यहां से दिमाग क्या लगाना है, आप इसको दस बनाएंगे तो नौ में एक जोड़ेंगे तो दस बन जाएगा। अच्छा बाकी सबको नौ बनाना है तो ये आठ एक नौ और छह तीन नौ। अब चौदह में चार घटा दिया तो दस हजार छह सौ इक्यासी। पूरा घटाने जाने की जरूरत कहाँ है? ठीक है, बहुत अच्छी बात है, सभी का दस हजार छह सौ इक्यासी आ गया, बहुत अच्छी बात है। अब हमको सारे लोग बताओ ये घटाने की टेक्निक आपको समझ में आई कि नहीं? अगर पूरे होल नंबर में से अगर आपको पूरा एक नंबर दे रखा है और उसमें से ये सब्सट्रैक्ट करना है तो आपको क्लियर हुआ कि नहीं? सारे लोग जल्दी से बताएंगे।
और जितने लोग हैं अपने यार दोस्त जो भी पढ़ने वाले हैं उनमें ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहले ये वीडियो शेयर करते रहें और लाइक भी करते रहें, ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करें हो सके तो। अभी बहुत सारी अच्छी अच्छी टेक्निक्स आज हम आपको बताने वाले हैं, ये तो अभी शुरू किया है, बहुत सारी अच्छी अच्छी टेक्निक्स करने वाले हैं आज हम लोग। चलें फिर आगे बढ़े। तो हम लोग नेक्स्ट पॉइंट पे चल रहे हैं कि ये हमने सब्सट्रैक्ट करने सीखा अगर कोई पूरा नंबर दे रखा है उसमें से। अगले पॉइंट पे अगर हम लोग चलेंगे, लाइक इस तरीके से दे रखा है तीन सौ तिरपन में अगर आपको ये घटाना है कि एक सौ उन्यासी कितना होगा, वन सेवेंटी नाइन कितना होगा। तो अब आप यहां से थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे, थोड़ा सा दिमाग, अगर आप बेसिक से घटाएंगे तो तेरह में नौ गया चार, ऐसे घटाते हैं कि थर्टीन में नाइन अगर आप सब्सट्रैक्ट करेंगे तो फोर बचा, यहाँ पे बचा सिक्स, सिक्स में सेवन घटाएंगे तो ये नाइन हो गया, है कि नहीं भाई। यहाँ से तेरह में नौ घटाया चार, तो यहाँ पे बचा चार, सॉरी थोड़ा सा मिस्टेक हो गई यहाँ पे, इसको सही कर लेते हैं। जैसे ही आप इसको बेसिक से घटाएंगे तो यहाँ से जैसे ही आपने घटाया कि तेरह में नौ गया चार, यहाँ पे बचा चार, अब पीछे से कैरी लेंगे, चौदह में सात घटाएंगे तो कितना बचेगा, सात बचेगा, यहाँ पे बचा दो, दो में एक गया कितना बचा एक, ये ऐसे करके <clears throat> है ना, यही तो करेंगे। अब मैं बता रहा हूं अगर आपको घटाना है तो कैसे घटा सकते हो, <clears throat> शॉर्टकट कैसे यूज करें, यहां से शॉर्टकट कैसे यूज करेंगे, क्या करिए आप इसको ना इसके बराबर बनाना है, इसको बराबर बनाना तो हमको कहीं ना कहीं छब्बीस ऐड करके बनाना पड़ेगा, और अगर छब्बीस ऐड किया है तो ये तीन सौ उन्यासी में से एक सौ उन्यासी घटाया तो दो सौ में से वो छब्बीस घटा लीजिए आप डायरेक्ट, तो आपका आंसर बन गया वन सेवेंटी फोर। और ये सब करना है आपको दिमाग में, ये आपको हमेशा दिमाग में करना है, ये बात याद रखिए, ये आपको हमेशा कैसे करना है, दिमाग में करना है, मतलब सामने वाले को पता भी नहीं चले आप कितना तेज कर रहे हैं, और इसको करते करते आप यूज टू होंगे इसके। जैसे एग्जाम्पल एक और ले लेते हैं, जैसे फोर सेवेंटी फोर में हमें थ्री नाइनटी सेवन घटाना है थोड़ी देर के लिए, तो अगर हम इसमें तेईस जोड़ लेंगे तो ये चार सौ सत्तानवे हो जाएगा। अब जैसे ही चार सौ सत्तानवे में तीन सौ घटाया तो सौ बचा, सौ में तेईस घटा लिया, हमारा आंसर आ गया। सौ में से जैसे ही आप तेईस घटाएंगे तो हमारा जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सेवेंटी सेवन, ये आप, आपका आंसर हो गया। आप कितने आसानी से यहां से इसको कर सकते हैं देख लीजिए। जल्दी से पहले बताते चलना, अगर क्लियर नहीं हुआ कोई परेशानी, खुशी एक बार फिर से बता देते हैं बेटा आपको।
देखिएगा देखिएगा एक बार फिर से समझेंगे आप लोग। जैसे हमने बता दिया कि हमको दे रखा है फाइव फाइव नाइनटी एट ये दे रखा है, और माइनस हमको करना है इसको टू सेवेंटी टू में सब्सट्रैक्ट करना है, टू सेवेंटी टू में सब्सट्रैक्ट करना है। तो अब एक काम आप ये भी कर सकते हैं कि अगर इसमें हम 26 घटाएं और 26 जोड़ लें, एक और दिमाग हम आपको बता रहे हैं ये, तो जैसे ही आपने 26 घटाया तो ये आपका 300 हो गया। ध्यान से समझिएगा, ये 300 हो गया तो फाइनली आंसर कितना आ गया, 326। आप कितना डायरेक्ट देख सकते हैं, है ना। एक फिर से फिर से समझेंगे ये कि हमने कित देखो वो तुम्हें घटाना आता है, आठ में दो गया छह, नौ में सात गया दो, पांच में दो गया तीन, उससे मुझे ये प्रॉब्लम नहीं है कि आप वो क्यों करते हो, वो आप कर सकते हो, वो आपको करना है अगर आपको शॉर्टकट सीखने। जैसे हमने ये दे दिया एक कि 824 माइनस टू नाइनटी सिक्स, अब हमको ये सब्सट्रैक्ट करना है। सब्सट्रैक्ट करने में थोड़ा सा टाइम लगता है, ये थोड़ा सा टाइम लगता है। तो हमने क्या किया, ये 24 को 96 बना लिया। इस 24 को अगर हम लोग 96 बनाएंगे और अगर हम आठ आठ सौ छियानवे में दो सौ छियानवे घटाएंगे तो 600 बच गया। अब इसको 96 बनाने में हमको कितना ऐड करना है, 72, तो ये आ गया 528, आपका आंसर हो गया, है ना, 528 ये आपका आंसर हो गया। थोड़ा सा ये हो सकता है कि क्योंकि आप लोगों को जो आप पहले से कर रहे हो उसके उसकी बहुत तगड़ी आदत लगी हुई है, है ना, आदत लगी हुई है तो वो तो ही बेहतर लगेगा ही लगेगा कि आपको बेहतर वही लगेगा। खैर ये उतना नहीं है कि मल्टीप्ली एडिशन और सब्सट्रैक्शन में तो वैसे भी टाइम का बहुत आ, कुछ नहीं होता है, लेकिन जब आप मल्टीप्लिकेशन में चलते हैं तो मेन जो शॉर्टकट्स की जरूरत पड़ती है वो जरूरत पड़ती है मल्टीप्लिकेशन में। अब सारे लोग ना बहुत अच्छे से दिमाग लगाइएगा, हम बहुत सारे टेक्निक यहाँ आपको बताने वाले हैं मल्टीप्लिकेशन के, मल्टीप्लिकेशन के बहुत सारे टेक्निक बताने वाले हैं, ठीक है ठीक है ठीक है। मल्टीप्लिकेशन में आप थोड़ा सा ध्यान देंगे। मेन इंपॉर्टेंट चीज तो यही है कि ऐड, एडिशन और सब्सट्रैक्शन में तो तुम अपना आप अपने आप से इतना कर चुके हो कि अब आराम से कर ले जा रहे हो। अब हम आपको मल्टीप्लिकेशन जब बताने वाले हैं तो सबसे पहले टू डिजिट वाले अगर नंबर दे रखे तो उनके मल्टीप्लिकेशन कैसे करेंगे। हाँ, मेन आता है मल्टीप्लाई, सबसे मेन मल्टीप्लाई। जैसे आपको ये दे रखा है, सपोज करिए 57 और 28, अब आपको इन नंबर्स का मल्टीप्लाई करना है, इन नंबर्स का आपको क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। तो अब मेन चीज तो दिमाग इसी में लगाना ना कि जैसे ही आप मल्टीप्लाई करने जाएंगे तो आठ पंच चालीस, सबसे पहले आप क्या करेंगे, आप प्रोसेस प्रोसीजर के हिसाब से चलेंगे, है ना। हम आपको प्रोसीजर बता रहे हैं कि प्रोसीजर क्या होता है। सबसे पहले आप इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो सात अट्ठे छप्पन, जितना भी कैरी बचा उसको साइड में लिख लीजिए पांच, ऐसे करके। अब ये आठ पंच चालीस, सात दूनी चौदह, चालीस और चौदह चौवन और पांच कितना हो गया उनसठ, बचा पांच, पांच दूनी दस और पांच कितना हो गया पंद्रह सौ छियानवे, ये आपका आंसर हो गया। फिर से फिर से यही तरीका आपको सीख के एग्जाम में अप्लाई करना है और इसी का यूज टू होना है, ये बात याद रखिए। फिर से ध्यान दीजिएगा, पहले ये क्लियर हुआ ये बताओ, कुछ समझ में आया? सबसे पहला कंडीशन जो आपको करना है वो सीधा मल्टीप्लिकेशन, उसके बाद एक ये इस तरीके से मल्टीप्लिकेशन और आखिरी स्टेप में ये ये करना है आपको। यही आपको सीखना है, इंपॉर्टेंट चीज तो यही है मेन, है ना। जैसे एक और, जैसे हमने ले लिया 67 और 94 का मल्टीप्लाई करना है, जितना अच्छा हो सकता है उतना अच्छा क्वेश्चन लेंगे, है ना। जैसे ही आप इसका मल्टीप्लाई करने जाएंगे तो सात चौको अट्ठाईस बचा आपका दो, दो आपका कैरी ले लिया, है ना। अब छह चौको चौबीस और नौ सत्ते तिरसठ, तिरसठ और चौबीस को जोड़ेंगे तो साठ, बीस को जोड़ा तो आपका अस्सी हो गया, और चार तीन सात सत्तासी और दो नवासी आठ, नौ छक्के चौवन और आठ कितना हो गया बासठ, छह हजार दो सौ अट्ठानवे। जो आप दो स्टेप में कर रहे हैं वो आप एक स्टेप में कर सकते हैं बड़े आसानी से। ये आप लोग थोड़ा सा ध्यान देंगे यहां से। बताइए क्लियर हुआ? जल्दी से बताइए क्लियर, जल्दी से कमेंट करते चलें बेटा, ये क्लियर हुआ आप लोगों को? नितिन भाई छह हजार चार सौ अट्ठानवे नहीं, छह हजार दो सौ अट्ठानवे आएगा। रत्नेश छह हजार, ठीक है ठीक है, बहुत अच्छी बात है। तो अगर हम आपको क्वेश्चन देंगे तो आपकी बार आंसर आप ही लोग करके बताओगे, ठीक है। एक दे दिया मैंने आपको सेवेंटी फोर इंटू दे दिया फोर्टी नाइन, जल्दी से आप लोग मल्टीप्लाई करके बताएंगे कि आंसर क्या आएगा। और ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करो और ज्यादा से ज्यादा लाइक भी करते रहो आप लोग, अगर अच्छे से समझ में आ रहा है। और बहुत सारी टेक्निकें हैं जो आज हम आप लोगों को बताने वाले हैं। जल्दी से आंसर बताइए। चलिए हाइपरमैन का आंसर आ गया है, नितिन भाई का आंसर आ गया है, श्रद्धा का आंसर आ गया, अंशी का आंसर आ गया, बहुत अच्छी बात है। और खुशी का जो आंसर आया, खुशी बेटा आप अपना आंसर सही करिए। पूजा, रोहित सभी का आंसर आ गया, मानसी का आंसर आ गया है।
चलो कुमुद वेरी गुड बेटा। अब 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 आप यहां से देखेंगे तो चार नेम छत्तीस बचा आपका तीन, ठीक है, ये आपका तीन बचा, सात नेम तिरसठ और चार चौको सोलह, तिरसठ और सोलह जो जोड़ेंगे तो उन्यासी हो गया, उन्यासी तीन कितना हो गया, उन्यासी और तीन हो गया बयासी, बचा आठ, और सात चौको अट्ठाईस और आठ कितना हो गया छत्तीस, तो जो आंसर आ गया वो छत्तीस छब्बीस आ गया। क्लियर है सभी लोगों को? जल्दी से पहले बताते भी चलो कि ये बात क्लियर है सभी को। मेन चीज तो है टेक्निक सीखने की। तो अब अगर हम लोग इससे आगे निकल चलेंगे तो कोई परेशानी तो नहीं किसी को। नेक्स्ट पे चले, ये है टू डिजिट मल्टीप्लिकेशन। आप लोग अच्छे से इसको समझते चलना और इन पे इंप्लीमेंट करना बहुत जरूरी है कि हमको ना करना यही है, आपको ना करना यही है। एग्जाम में थोड़ा सा टाइम लग जाए लेकिन अभी यूज टू नहीं हो आप इसके, इस वजह से आप इससे नहीं कर रहे हो जिससे कर रहे हो। चलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले। अनसीन कानपुर इज सेइंग की समझ में नहीं आया। भाई एक बार और समझ लीजिए आप, यहां से मैंने ये ले लिया 58 और 79, सपोज करिए इसका मल्टीप्लाई करना है, बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा अनसीन कानपुर, इसका मल्टीप्लिकेशन करना। तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, आप इन दोनों नंबर का मल्टीप्लाई करेंगे। जैसे ही आपने मल्टीप्लाई किया तो आठ ने बहत्तर के बाद जो यहाँ पे बहत्तर का दो यहाँ रख लिया और जो भी आपका कैरी बचा वो आपने आगे फॉरवर्ड कर दिया, तो कैरी कितना बचा सात। अनसीन कानपुर ध्यान से समझिएगा। इसके बाद जब आपने मल्टीप्लाई किया तो ये नौ पना पैंतालीस हो गया और आठ सत्ते छप्पन हो गया। अब आपको पैंतालीस और छप्पन जोड़ना, अभी अभी हमने सिखाया है कि पांच चार नौ नब्बे हो गया और छह पांच ग्यारह एक सौ एक हो गया। एक सौ एक में सात जोड़ेंगे तो एक सौ आठ ये हो गया, बचा दस। सात पना पैंतीस में अगर हम लोग दस जो पीछे से कैरी आया उसको आगे जोड़ देंगे तो अनसीन कानपुर ये आ जाएगा पैंतालीस बयासी। नहीं आया समझ में अनसीन कानपुर, ओके चलिए आगे बढ़ा जाए। तो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट। इसी पे अगर हम लोग अगली शॉर्ट ट्रिक देखेंगे, एक और बहुत बढ़िया चीज याद रखिएगा, कभी आप मल्टीप्लाई कर रहे हैं और यूनिट डिजिट वन बन जा रहा है, दोनों नंबर्स का यूनिट डिजिट अगर वन है और आप मल्टीप्लाई कर रहे हैं, यूनिट डिजिट दोनों नंबर का अगर वन है, यूनिट डिजिट वन है और आप मल्टीप्लाई कर रहे हैं। एग्जाम्पल के तौर पे आप देखिएगा कि आपसे ये कह दिया कि आपको 51 इंटू थर्टी वन करना है, इससे इजी मल्टीप्लिकेशन कुछ होता ही नहीं है, कुछ नहीं होता है। अब आप क्या करेंगे, यहाँ पे एक रख लीजिए, इन दोनों को जोड़ के रख लीजिए और ये पंद्रह रख लीजिए, ये हो गया मल्टीप्लिकेशन। फिर से आप एक और एक का मल्टीप्लाई करेंगे, ये इन दोनों को जोड़ा पांच तीन आठ और पांच तीन पंद्रह, ये हो गया इसका मल्टीप्लिकेशन।
जैसे 81 इंटू सेवेंटी वन करना है, देखिए कितना आसान है, ध्यान से समझेंगे। यहाँ पे आपने एक रख लिया, आठ सात पंद्रह का पांच रख लिया, आठ सत्ते आठ सत्ते छप्पन एक कितना हो गया सत्तावन, पीछे से एक कैरी आया तो इस तरीके से कर लिया। बताओ ये वाला कॉन्सेप्ट समझ में आया आप लोगों को? ये क्लियर हुआ? अगर क्लियर है तो 81 इंटू फिफ्टी वन इसका मल्टीप्लाई करके बता दीजिए जल्दी से कि आंसर क्या आएगा। जल्दी से बताइए। ऐसे कितने सारे टेक्निक आज हम आपको बताने वाले हैं, लेकिन आप बस जुड़े रहिए हमारे साथ। बहुत सारी चीजें आज, आज हम आप लोगों को कराने वाले हैं। बस कहीं ना कहीं एक जगह इसको नोट जरूर करते चलिएगा आप लोग, आप लोग नोट जरूर करते चलिएगा बेटा। एकदम फाइनल। अनसीन कानपुर, क्या नाम रखा है यार तुमने, अनसीन कानपुर। 4131, वेरी गुड हरवीर, माही बहुत अच्छा, आकाश, नेहा, पूजा, चलो बहुत अच्छी बात है, सभी के आंसर बहुत अच्छे आ रहे हैं। आप एक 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 कर देंगे, आठ पांच तेरह, आठ पांच चालीस, एक इकतालीस, इकतालीस इकतीस हो गया। इसमें बिल्कुल भी समय लग रहा है? चलो बहुत अच्छी बात है। अगर आप 131 और 71 का मल्टीप्लाई करते हैं तो वो भी आप यहां से कर सकते हैं अगर आप चाहें तो, सेम तरीके से ही। कॉमेडी वीडियो बहुत अच्छा भैया, कॉमेडी वीडियो। यहां से एक एकम एक देखेंगे, तेरह सात बीस, दो तेरह सत्ते इक्यानवे, दो तिरानवे, ये हो गया मल्टीप्लिकेशन। जल्दी से बस केवल दिमाग लगाते चलिए कि आपको बताया क्या जा रहा है। चलिए अगर आपको समझ में आ गया तो आप जल्दी से बताएंगे 151 इंटू नाइनटी वन का मल्टीप्लिकेशन क्या होगा। जल्दी से, अब की बार पेन नहीं चलाओगे ऐसे ही बता सकते हो आंसर क्या आएगा। सारे लोग पेन नहीं चलाओगे ऐसे ही बता सकते हो कि आंसर क्या आएगा। जल्दी जल्दी बताएंगे आप लोग। हाय बेटा हर्ष, हाँ बहुत अच्छी बात है, जल्दी से बताइए, जल्दी से इसका आंसर बताएंगे। एक एक बच्चे का आंसर आना चाहिए, जितने भी लोग लाइव हैं। स्पीड का भी ध्यान रखें भाई सारे लोग।
जल्दी बताइए, जल्दी से आंसर बताइए सारे लोग। चलो बहुत अच्छी बात है, सबके आंसर आ गए लगभग। कोमल, अंशीन कानपुर, शिवानी, सुनैना, मानसी, जानवी, पल्लवी, चलो बहुत अच्छी बात है। कुछ नहीं करना आपको, यहाँ पे एक रखना है, पंद्रह नौ चौबीस, यहाँ पे आपने चार रखा, कैरी दो हो गया, पंद्रह नौ एक सौ पैंतीस और दो कितना हो गया एक सौ सैंतीस। यही आप लोगों ने आंसर बताया और बहुत अच्छा बताया। ऐसे ही करना है, आप, आपको याद रहेगा। अगर दोनों नंबर्स के यूनिट डिजिट एक है तो उसके लिए शॉर्टकट क्या यूज करेंगे, सभी को याद है, सभी को समझ में आ गया है। तो हम लोग नेक्स्ट टेक्निक पे चलेंगे। अगली टेक्निक जो हम लोग यूज करेंगे वो कौन सी यूज करेंगे, ध्यान से समझेंगे। अब बात जब हम लोग अगली टेक्निक पे आ रहे हैं और वहां पे सीखने जा रहे हैं हम लोग, अगर, अगर आपके जो, अ, यूनिट प्लेस पे नंबर है, यूनिट प्लेस पे जो आपको नंबर दिए हैं, यूनिट प्लेस के नंबर्स का अगर सम टेन बन रहा है, नंबर्स का सम अगर आपका टेन हो रहा है, दस हो रहा है, तब आप क्या करेंगे, ध्यान से समझेंगे, तब आप क्या करेंगे। देखिए इसी तरीके के नंबर्स बन जाते हैं कई बार, और अगर आपको पता है, शॉर्टकट पता है उसका, तो आप बहुत जल्दी कर ले जाएंगे। नहीं पता है तो थोड़ी सी समस्या हो सकती है, थोड़ा सा टाइम लग सकता है आपको। ऐसे केस में आप करेंगे क्या, जैसे आपको ये दे रखा है थोड़ी देर के लिए, है ना, यूनिट प्लेस के नंबर्स का सम टेन है और टेंस प्लेस जो है वो सेम है, टेंस प्लेस वो क्या है, अगर सेम है, सेम है, तो क्या, क्या, क्या करेंगे, ध्यान समझेंगे। जैसे आपको चौंतीस इंटू छत्तीस करना है थोड़ी देर के लिए, ये इतना आसान है, चौंतीस इंटू छत्तीस करना है, तिरसठ इंटू सड़सठ करना है, सपोज करिए ये आपको तिहत्तर बहत्तर इंटू अठहत्तर करना है, सपोज करिए ये। अगर इस तरीके के Questions कभी बन रहे हैं और जरूरत पड़ती है इनका मल्टीप्लाई करने की, तो ऐसे केसेस में क्या करेंगे आप, इसको क्या कर लीजिए, छह चौको चौबीस ही लिख लीजिए और इसका नेक्स्ट नंबर क्या होता है, चार, तीन चौको बारह का मल्टीप्लाई कर लीजिए। ये यहाँ पे आप ये टेक्निक यूज करेंगे। सेम यहाँ पे सात तीन इक्कीस लिख लीजिए और छह का अगला नंबर सात, छह सत्ते बयालीस कर दीजिए। सेम यहाँ पे कि आठ दूनी सोलह लिख लिया और सात का अगला नंबर क्या होगा, आठ, आठ सत्ते छप्पन कर दीजिए। ये टेक्निकें यूज करते हैं अगर यूनिट प्लेस के नंबर्स का जो सम है वो अगर आपका, अ, टेन बन रहा है और टेंस प्लेस जो है, जो दहाई का अंक है वो सेम है। बताइए जल्दी से समझ में आ रहा है आपको कि मैं जो बता रहा हूं इस पॉइंट को यूज कैसे करना है? जल्दी से बताओ, ये समझ में आया? आप लोग जल्दी से बताएंगे ये पॉइंट आप लोगों को क्लियर हुआ क्या?
जल्दी जल्दी से बताएं, अगर हो गया है तो 91 इंटू 99 का मल्टीप्लिकेशन बताएंगे आप कि कितना आएगा, बहुत तेजी से। जल्दी से आंसर बताएंगे कि इसका आंसर क्या आएगा। अभी भी बहुत सारी अच्छी अच्छी टेक्निकें आज हम लोग करने वाले हैं, लेकिन आप लोग बस करते रहिएगा हमारे साथ साथ। 909, बस यहीं पे तो ध्यान देना था थोड़ा सा। 909, 909, ये थोड़ा सा यहाँ पे गलत हो रहा है आपसे, थोड़ा सा बेटा ध्यान नहीं दे रहे हो आप लोग। जब आप 9 इंटू एक करो तो 9 एकम 9 जो आया इसको डबल डिजिट में लिखो, इसको डबल डिजिट में लिखो, गलती हो जाएगी बेटा। चलो मुझे ये बताना चाहिए है ना, 9 और इसका 9 का अगला 10 हो जाएगा, 9 दाम कितना हो गया 90, ऐसे करके करो। अगर आप ये करोगे तब आपका आंसर सही आएगा। ये डबल डिजिट में लिखिए, है ना, डबल डिजिट में। जैसे सपोज करिए ये कितना, इसको थोड़ा सा ध्यान देना है, यहाँ पे थोड़ा सा दिमाग लगाना है, ये एकमात्र है जहां पे आपको, जैसे सपोज करिए कि अगर आपको तिरासी इंटू सत्तासी हो गया, अब आप आंसर बताइए जल्दी से, ऐसे ही बता सकते हो डायरेक्ट आंसर इसका। बढ़िया, अमित सर बता रहे हैं कि 9009 आएगा। बढ़िया अमित सर, लगे रहिए, सीख जाएंगे आप भी। चलो बहुत अच्छी बात है, दिव्या का आंसर आ गया है, और भी लोग आंसर बताते रहे। हाँ, हरवीर का आंसर आ गया, आकाश, नितिन, साइकिल चोर, कौन है भैया साइकिल चोर? साइकिल चोर का भी आंसर आ गया। ये सात इक्कीस, आठ नौ बहत्तर, कुछ नहीं करना, डायरेक्ट आंसर आता है यहाँ पे इस तरीके के सवालों का। चलो बहुत अच्छी बात है, ये क्लियर हो गया सभी को? अगर ये क्लियर होगा तो हम लोग नेक्स्ट टाइप पे चले। अगर ये आप लोगों को क्लियर है तो बताइए, नेक्स्ट टाइप पे चले। और क्लास में कोई किसी को कोई परेशानी तो नहीं हो रही, एक बार ये जरूर बताते रहे।
चलो अगर ये हो गया तो हम लोग नेक्स्ट टाइप पे चलेंगे और ध्यान रखेंगे, है ना। अब अगली टेक्निक पे आ जाते हैं। चलो अगली टेक्निक पे आ जाते हैं। अब हमने वहां पे क्या देखा कि जो यूनिट डिजिट था वो क्या था आपका, यूनिट डिजिट, यूनिट प्लेस पे जो नंबर थे उनका जो ऐड था वो सम था। और नोट जरूर करते रहना बेटा इसका, है ना, वो जो सम था वो था सम था जो था वो, और जो दूसरा प्लेस था वो अलग अलग था, तो वहां पे हमने उस चीज का ध्यान दिया। अब इसी का जस्ट अपोजिट अगली बार जब आया, अगली बार जो आया तो अब की बार ना यूनिट प्लेस हो गया सेम लाइक दिस, और टेंस प्लेस का जो मल्टीप्लिकेशन जो सम है वो दस हो गया। यहां पे लिखे दे रहे हैं यूनिट प्लेस सेम हो गया। ध्यान से समझेंगे, ये टेक्निकें बड़े काम आती हैं। अगर यूनिट प्लेस सेम है और दहाई के अंक, दहाई के अंकों का योग दस है, दस है। देखिएगा हम आपको इसका टेक्निक बताएंगे। एक बेसिक तरीका तो आपको पता ही है इसका। बेसिक मतलब ये आपको छह रंग छत्तीस आपने लिख लिया यहाँ पे तीन, ठीक है, यहाँ पे कितना लिख लिया तीस। अब जैसे ही आपने यहाँ पे तीस लिख लिया, अब सात छंग बयालीस और छह तीन अठारह, बयालीस और अठारह आप देखेंगे तो कितना हो गया पचास, बयालीस अठारह पचास, पचास सॉरी साठ, साठ और तीन तिरसठ बचा छह, सात तीन इक्कीस और छह कितना हो गया सत्ताईस, है ना, ये हो गया। लेकिन अब हम आपको बताएंगे इस तरीके से नहीं करेंगे। आ, कुमार यादव कह रहे हैं कि ये सब टेक्निकल एग्जाम हॉल में याद नहीं आता है। ये बिल्कुल सही बात कह रहे हैं आप यादव जी, बिल्कुल सही बात कह रहे हैं। लेकिन अगर अगर इस पे हम लोग कुछ पिछले कुछ सालों से लगातार काम कर रहे होते तो ये एग्जाम हॉल में भी याद आता। हाँ, साइकिल चोर, हम एक वो जो टेक्निक, ये जो मल्टीप्लिकेशन की टेक्निक बता चुके हैं, ये ये जो टेक्निक बताई है ये हर जगह फॉलो होगी, ये बात याद रखिए। ये जो मल्टीप्लिकेशन की टेक्निक बताई थी ये हर जगह फॉलो होगी, और फिर उसके बाद कुछ अलग अलग टेक्निक्स बता रहे हैं, है ना, वो तो हर जगह फॉलो होने वाली तो हम आपको पहले ही बता चुके हैं, ठीक है। तो हम लोग चल रहे थे आगे कि अगर इस तरीके के नंबर्स दिए जाएंगे तब हम क्या करेंगे, है ना। अगर इस तरीके के नंबर आएंगे तो जैसे सपोज करिए हमने ले लिया 84 और इंटू यहां से लेंगे तो 24, सपोज करिए ये ले लिया। अब इसका मल्टीप्लिकेशन करना है, इसका मल्टीप्लिकेशन करना है तो कितने आसानी से कर सकते हो आप। क्या करो, इसको चार चौको सोलह लिख लो, और अब आपको कुछ नहीं करना, आठ दूनी दस, चार इसको जोड़ लीजिए चौदह, इन दोनों का मल्टीप्लाई करके इसको ऐड कर दीजिए ये, हाँ, डेली कैलकुलेशन क्लास कुछ हम इस पे काम करेंगे कि आपको डेली कैलकुलेशन के तौर पे कुछ अच्छा कराया जाए। ये समझ में आया आपको कि ये मैंने क्या बताया यहाँ पे? ये थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा यहाँ पे कि मैंने क्या बताया आपको कि कुछ मत करिए। जैसे आपको यहाँ पे 91 इंटू हमने दे दिया 11, 91 इंटू 11, कितने आसानी से आप इसका आंसर बता सकते हैं, ये देखिएगा। सॉरी, ये थोड़ा सा मेरे, मेरे हिसाब से गलत हो गया, ये 20 16 आएगा, सॉरी सॉरी कितना आएगा 20, आठ दूनी सोलह चार बीस होगा, ये बीस सोलह होगा, सॉरी है ना, इसको सही कर लीजिएगा, ये बीस सोलह होगा आपका, कितना होगा 20 और 16, ये बीस सोलह होगा, ठीक है। ये अब आप यहां पे लगाएंगे उसी टेक्निक को, बहुत तेजी से आप लगा के बताएंगे कि आंसर कितना आएगा, जल्दी से बताएंगे आंसर क्या आएगा इसका। 1001, नेहा, सुनैना, मानसी, मैथ्स का खिलाड़ी कौन है भाई, मैथ्स का खिलाड़ी, अंशी, जानवी, नितिन, बढ़िया। आप जैसे ही करेंगे तो एक एकम एक, ये जीरो हो गया। अब नौ एकम नौ में एक जोड़ेंगे तो ये दस हो गया, आपका आंसर आ गया, खत्म बात। ये करना कब है, जब यूनिट प्लेस सेम हो और दहाई के अंकों का। इससे पहले हमने बताया था कि दहाई का अंक सेम हो और यूनिट प्लेस का सम ऐसे हो रहा हो। ये छोटी छोटी सी बातें हैं, अगर आप याद रखेंगे तो बड़े काम आ जाएंगे आपके, अगर याद रख सकते हैं तब बहुत काम आएगी आपके लिए, ठीक है। अगली टेक्निक पे चला जाए, एक और कर लो, अच्छा एक और कर लो कि हमने दे दिया यहाँ पे आपको कि 62 दे दिया और 68 दे दिया, सॉरी 62 दे दिया और 42 दे दिया, 62 और 42 का मल्टीप्लाई करना है। अब बताओ क्या आएगा, 62 और 42। ये साइकिल चोर है कौन भाई, मैथ्स का खिलाड़ी बता रहा है ये। चलो जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, इसका आंसर बताओ। चलो बढ़िया, प्रांशी का आंसर आ गया है, बाकी लोग भी बताएंगे आंसर जल्दी से। लप्पू सा, अच्छा, आकांक्षा, हरवीर, दिव्या, नितिन, श्रद्धा, नेहा, कुमुद, अच्छी बात है। दो दूनी चार, दो डिजिट में लिखेंगे, छह चौको चौबीस और दो जोड़ दिया आपने उठा के तो ये कितना हो गया 26। तो अब आपने ये टेक्निक भी सीख ली है, तो हम लोग चलें अगली टेक्निक पे चलें।
अगले पे चल रहे हैं, अगले पे ध्यान देंगे। एक और बहुत अच्छी सी चीज यहाँ पे ध्यान देंगे आप लोग, बहुत महीन सी चीज है, थोड़ा सा ध्यान देंगे। जैसे सपोज करिए अगर कभी ऐसे नंबर्स का मल्टीप्लाई आ जाता है लाइक 206 और, अ, 308, जिनका मिडिल नंबर 0 हो, ऐसी संख्याएं जिनका मिडिल नंबर 0 हो, जिनका मिडिल नंबर क्या हो, मिडिल नंबर क्या हो, अगर 0 हो, अगर मिडिल नंबर 0 हो तब मल्टीप्लिकेशन के लिए कौन सी टेक्निक यूज करते हैं, ध्यान दीजिएगा। अगर मिडिल नंबर 0 हो, देखिए जब आपका मिडिल नंबर 0 हो आप बड़े आसानी से आंसर निकाल सकते हैं। बस छोटी सी एक टेक्निक याद रखिएगा कि छह अट्ठे अड़तालीस को पूरा पूरा लिख लीजिए लाइक दिस, ये। उसके बाद आठ दूनी दस और छह तेई अठारह, दस और अठारह को उठा के जोड़ लीजिए, कितना हो गया अट्ठाईस, और ये तीन दूना छह हो गया, यही आपका आंसर हो गया। आप मल्टीप्लाई करके देखेंगे तो यही आपका आंसर आएगा, ये ध्यान दीजिएगा। ये कब करना है, जब मिडिल नंबर क्या हो, जीरो हो। ये कब करना है, जब मिडिल नंबर क्या हो आपका जीरो हो। जल्दी से बताओ ये समझ में आया? ये करना है जब आपका मिडिल नंबर क्या हो, जीरो। बहुत तेजी से बताएंगे आप लोग, जल्दी जल्दी से कमेंट करते चले जाओ भाई सारे लोग। कहां पे 10 लिया है? अच्छा सॉरी, एक ये गलती हो गई मेरे से छोटी सी, इसको सही कर देते हैं, एक मिनट रुक जाइएगा। कि आपने जैसे ही किया तो आठ छंग कितना हो गया 48, सॉरी है ना, और ये कितना हो जाएगा कि आठ दूनी सोलह और छह तीन अठारह, सोलह अठारह चौंतीस हो जाएगा, वो यहाँ लिख दीजिए, और दो तीन छह हो जाएगा, ये छह चौंतीस अड़तालीस। फिर से, फिर से समझेंगे, छह चौंतीस अड़तालीस। एक और देख लीजिएगा, लाइक आपको 807 दिया है और 90 आपको हमने दे दिया कि 8 है, इनका मल्टीप्लाई करना है, ये एक्सट्रीम लेवल पे लिया मैंने। अब आप क्या करिए, इन दोनों का मल्टीप्लाई करिए, आठ सत्ते कितना हो गया छप्पन, लिख लीजिए, आठ अट्ठे चौसठ और नौ सत्ते तिरसठ, तिरसठ और चौसठ को जोड़ेंगे तो साठ और साठ कितना हो गया 120 और 127 हो गया, तो 27 लिख लीजिए और एक कैरी फॉरवर्ड कर दीजिए। अब इन दोनों का मल्टीप्लाई कर लीजिए, आठ ने बहत्तर और एक पीछे से हासिल आ गया तो ये 73 हो गया, है ना। ये क्लियर हुआ? देखो ये जो कुछ लोग कह रहे थे रिपीट करने को, तो मैंने रिपीट कर दिया है।
अब आप लोग करके दिखाओगे कि ये 708 ले लिया इंटू 809 ले लिया, जल्दी से मल्टीप्लाई करके बताओगे कि इसका आंसर क्या आएगा। जल्दी से सारे लोग मल्टीप्लाई करके बताएंगे कि आंसर क्या आएगा। आप लोग कोशिश करें जल्दी से जल्दी मल्टीप्लाई करके बताएं कि इसका आंसर क्या आएगा। और बिल्कुल भी जो लोग लाइव से हट रहे हैं, मैं आपको बता रहा हूं अभी भी बहुत सारी अच्छी अच्छी और चीजें हम आपको बताने वाले हैं, तो जुड़े रहेंगे तो बहुत अच्छी चीजें अभी और आपको सीखने को मिलेंगी। इसका जल्दी से आंसर भी बताइए आप लोग इसका। चलिए, काफी लोग SSC फाउंडेशन, नितिन, दिव्या, इतने लोगों के आंसर आ गए। एक ने किसी ने अपना नाम रखा है लप्पू सा, है ना, तो अपने घर वालों को एक बार बताओ कि अपना नाम क्या रखा है। पापा को बताओ कि पापा आज से मेरा नाम लप्पू सा है ना, क्योंकि तुमने रख लिया है। एक बार एक बार कोशिश करो जाके जरा बताने की, जिसने भी रखा है अपना नाम एक बार कोशिश करो बताने की, मजा आ जाएगा। चलो बहुत अच्छी बात है। कोमल, जयेश, शिवानी, कुमार, मानसी, खुशी, अंशी, नेहा, बहुत अच्छी बात है, सभी के आंसर आ गए। बिल्कुल तरीका सीख गए तो अब आंसर तो आ ही जाएगा। आपने किया सबसे पहले इन दोनों का मल्टीप्लाई, तो आठ नेम कितना हो गया बहत्तर, ठीक है। अब जैसे ही आपने गुणा किया नौ सत्ते तिरसठ, आठ अट्ठे चौसठ, फिर से हो गया तिरसठ और चौसठ हो गया एक सौ सत्ताईस, तो सत्ताईस रख लीजिए, एक आगे बढ़ा लीजिए, आठ सत्ते छप्पन और एक आगे बढ़ा दिया सत्तावन। ये काफी लोगों ने आंसर बताया सत्तावन सत्ताईस बहत्तर, जो कि बिल्कुल सही आंसर है। बहुत अच्छा आप लोगों ने आंसर दिया इस सवाल का, है ना, बहुत अच्छी बात है। चलें आगे बढ़ा जाए, ये क्लियर हो गया आप लोगों को? तो अमित सर क्लियर हुआ? जल्दी से बताइए तो हम लोग आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट वाले टाइप पे। तो चले एक अगले टाइप पे बढ़ते हैं। अब एक छोटी सी बात बताते हैं जो शायद सभी को याद रखनी ही चाहिए। ये बेसिक आप, ये जो मैं टेक्निक बता रहा हूँ इसमें से कुछ टेक्निक तो आप Question में ही लगाएंगे। अब कैलकुलेशन करते टाइम एक टेक्निक जो आपको हमेशा याद रखनी है, हमेशा याद रखनी है कि लाइक अगर आपको चौंसठ इंटू आठ करना है, कभी भी करना है, तो अब आप इसको मुंह जबानी कैसे करेंगे? आप क्या करो, आठ छंग अड़तालीस, चार सौ अस्सी और बत्तीस को जोड़ दो पांच सौ बारह, ऐसे करके।
फिर से फिर से समझेंगे, जैसे आपको सत्तावन इंटू नौ करना है, ये बिल्कुल टाइम नहीं लोगे, आप क्या करोगे, नौ पना पैंतालीस, चार सौ पचास, नौ सत्ते तिरसठ, चार सौ पचास में तिरसठ जोड़ा पांच सौ तेरह। ये ये जो हम आपको बता रहे हैं, ये अगर आपने सीख लिया, इससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता। ये आपको कैलकुलेशन में इतनी मदद करेगा। ये जो कुछ लोग कह रहे हैं ना कि first time attend your class, तो जरूर बिल्कुल सब्सक्राइब जरूर कर लें, ज्वाइन अगर आपने पहली बार किया है तो। हम आपको क्या बता रहे थे कि अगर अगर आप यहाँ पे एक चीज नोटिस कर पा रहे होंगे कि अगर आप इन सब चीजों, जैसे आपको ये करना है 87 इंटू एट, अब ये कठिन नहीं है, ये लगता है आपको कठिन, इसको जब क्वेश्चन में भी यूज करो तो डायरेक्ट ही यूज करो। अनअकैडमी पे गुस्से में रहते हैं, नहीं गुस्से में नहीं रहते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। आठ अट्ठे चौसठ, छह सौ चालीस और आठ सत्ते छप्पन, छह सौ चालीस और छप्पन को जोड़ेंगे तो छह सौ छियानवे हो गया। आप करते हो आठ सत्ते छप्पन हासिल लगा पांच, आठ अट्ठे चौसठ, पांच उनहत्तर, ये ये करते हो उसी का सेम फॉर्मेट है, बट ये जल्दी कर सकते हो आप यहां से। जैसे आपको करना है बहत्तर इंटू नौ, अब किसी को लगता होगा समय नौ सत्ते तिरसठ, छह सौ तीस और अठारह, ये आपको पहाड़ा याद है, इतना तेज कर सकते हो। बताइए क्लियर? जैसे हम एक एक दो, जैसे सेवेंटी नाइन इंटू एट करना है, अब आप इसको डायरेक्ट करेंगे। अब आप ऐसे नहीं करोगे आठ ने बहत्तर हासिल लगा सात, आठ सत्ते छप्पन, सात तिरसठ, आप ऐसे करो आठ सत्ते छप्पन, पांच सौ साठ, आठ ने बहत्तर, पांच सौ साठ और बहत्तर कितना हो गया छह सौ बत्तीस, ये हो गया आपका गुणा। कोई बता रहा है यहाँ हम स्माइल कर रहे हैं और अनअकैडमी पर रोते हैं, गुस्से में रहते हैं, रोते नहीं है। चल अच्छा, ये बात क्लियर हुई, इसको यूज करना, इसको यूज करना सीखो, ये बहुत जरूरी बात है। अभी हम आपको और कुछ ऐसी चीजें बताएंगे जिनको आप यूज करोगे तो आपकी कैलकुलेशन पक्का इंप्रूव होगी होगी। चलो कोई बात नहीं, हम लोग चलें अगले अगले पे चलें। अब हम आपको बता रहे हैं छोटी छोटी सी और बातें, जैसे आप कभी 11 का मल्टीप्लाई कर रहे हैं किसी में, लाइक 27 इंटू इलेवन कर रहे हैं, आपको आता है 11 का मल्टीप्लाई करना, और अभी भी हमने आपको एक और तरीका बताया, बट 11 का मल्टीप्लाई करने का एक शॉर्टकट भी होता है कि आप क्या करेंगे, जब भी कभी 27 का मल्टीप्लाई तो आप 7 लिख लीजिए, इन दोनों अंकों को जोड़ लीजिए और फिर ये लिख लीजिए, हो गया मल्टीप्लाई। फिर से फिर से समझेंगे, आप जब कभी 11 से मल्टीप्लाई कर रहे हो, जैसे एट्टी सत्तासी इंटू ग्यारह करना है आपको, या बड़े नंबर भी अभी हम ले ले रहे हैं, तो आप करेंगे तो सात को सात लिख लीजिए, आठ सात पंद्रह हासिल एक लग गया, ये नौ सौ सत्तावन हो गया। ये नहीं समझे, जैसे और बड़ा ले लिया कि two nine three six five into eleven करना, ये यहाँ पे टाइम लगेगा जब आप मल्टीप्लाई करेंगे, लेकिन जब आप ये जो टेक्निक बताई जा रही है इसको जब इंप्लीमेंट करेंगे तो टाइम बिल्कुल भी नहीं लगेगा आपको। आप क्या करेंगे, पांच को पांच लिख लीजिए, छह पांच ग्यारह हाथ से लगा एक, छह तीन नौ एक दस हाथ से लगा एक, नौ तीन बारह एक तेरह हाथ से लगा एक, नौ दो ग्यारह ग्यारह और एक कितना हो जाएगा बारह हाथ से लगा एक, दो एक तीन हो गया, ये आपका आंसर हो गया। बस ये करना है आपको। आप करोगे ग्यारह पचे पचपन हाथ से लगा पांच, ग्यारह संग छाछठ पांच इकहत्तर सात, ग्यारह तीन तैंतीस सात चालीस हाथ से लगा चार, ग्यारह नौ निन्यानवे और चार तिरानवे, सॉरी निन्यानवे और चार एक सौ तीन बचा दस, ग्यारह दूनी बाईस दस बत्तीस। मल्टीप्लाई करने पर भी यही आएगा, लेकिन आप उसको डायरेक्ट कर सकते हो, आप उसको डायरेक्ट कर सकते हो। समझ में आ गया अगर आप लोगों को? तो अनअकैडमी पे जो आज हमारी क्लास हुई थी वो हुई थी आपका चार बजे से, शाम को चार बजे से हुई थी वो हमेशा की तरह। अब आप एक मल्टीप्लाई करके बताएंगे जल्दी से, अगर इसका ग्यारह में मल्टीप्लाई करेंगे तो जल्दी से बताइए ग्यारह का मल्टीप्लाई करके क्या आएगा, जल्दी से बताइए बेटा इसका मल्टीप्लिकेशन क्या आएगा, और जो बताया है वही इंप्लीमेंट करिएगा। अभी आकांक्षा रिपीट करे देते हैं एक बार, पहले आप लोगों में से कुछ आंसर आ जाए फिर हम आपको बता देंगे दोबारा। जल्दी आंसर बताइए बेटा। हाँ चलिए एक आंसर आ गया प्रांची का। चलो काफी लोगों ने बताना शुरू किया। मल्टीप्लाई तो नहीं कर रहे हो बेटा आप लोग, मल्टीप्लाई मत करना, फिर सिखाने का फायदा क्या अगर आप मल्टीप्लाई अभी भी कर रहे हैं तो। चलो श्रद्धा का, नेहा का, कितने सारे लोगों के आंसर आ गए। बस यही तो थोड़ा थोड़ा सा ध्यान रखना है, यही छोटी छोटी चीजें अगर आप सीख गए ना तो कितना अच्छी चीज है। जै-, जैसे आपने लिखा, आ, किसी ने बोला था आकांक्षा बेटा समझना, हम आपको यहाँ से समझाएंगे भी। आप यहाँ क्या लिखिए, छह लिख लीजिए, छह आठ छह चौदह चार हो गया, हाथ से लगा एक, आठ सात पंद्रह और एक सोलह हो गया, हाथ से लगा एक, नौ सात सोलह एक सत्रह, हाथ से लगा एक, नौ सात आठ सत्रह एक अठारह, हाथ से लगा एक, आठ दो दस एक ग्यारह, हाथ से लगा एक, और ये दो एक तीन, इक्कीस सत्तासी छह सौ छियालीस। ये ऋषभ का लगभग सारे लोगों ने आंसर बता दिया है, है ना। प्रांची ने, अंशी ने, खुशी का, नितिन का, शिखा, दिव्या, श्रद्धा, नेहा, पूजा, दिव्या, मानसी, शिवम, पूनम और आ, कॉमेडी वीडियो है कोई लड़का उसने बताया है, हरवीर ने, शिवानी ने, सिमरन ने, कोमल ने, ऋषभ ने। बहुत अच्छी बात है बेटा, सभी ने बता दिया। ये तो ग्यारह का मल्टीप्लिकेशन का शॉर्टकट क्या है शायद सीख गए होंगे।
आगे बढ़ा जाए, अगर आप लोगों को ये समझ में आ गया हो तो नेक्स्ट पे चलें, जल्दी से बताइए अगले पे चलें और अगली एक और टेक्निक सीखते हैं अगली, ठीक है। अब अगली टेक्निक हम लोग क्या सीखेंगे, ऐसे नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन जो 100 के पास हो, ऐसे नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन जो 100 के नियरेस्ट हो। जैसे लाइक आपको 93 और 97 का मल्टीप्लिकेशन करना है, ये, ये 100 के नियरेस्ट है। और देखिए जैसे लाइक आपको करना है 103 और 108 का मल्टीप्लाई करना है, लाइक ये, या इससे भी बड़े नंबर्स आ जाते हैं उनका मल्टीप्लिकेशन करना है, तब क्या करेंगे, ठीक है। ये अब इसको देखेंगे ये 100 से कितना कम है, ऊपर वाला अगर देखेंगे, दिमाग लगाइएगा, 100 से कितना कम है तो ये 7 कम है, और ये 100 से कितना कम है तो 3 कम है। अब आप इन दोनों का मल्टीप्लाई करके यहाँ लिख लीजिए सात इक्कीस। अभी हम डायरेक्ट सिखा देंगे आपको, अभी हम आपको डायरेक्ट सिखाएंगे, पहले आप सीख लीजिए। तीन सत्ते कितना हो गया, 21 हो गया, ठीक है, ये 21 हो गया। अगर इसमें से इसको घटा लीजिए या इसमें से इसको घटा लीजिए तो वो आप यहाँ पे 90 21 डायरेक्ट लिख सकते हैं, वो आप डायरेक्ट लिख सकते हैं यहाँ पे। समझ रहे हैं मेरी बात को, कितना आसानी से कर सकते हैं। <clears throat> यहाँ पे ऐसे ही देखोगे तो तीन अट्ठे कितना हो गया, 24 हो गया ये। अब आप यहाँ देख रहे हैं ये 3 ज्यादा था, ये 8 ज्यादा था। अब आप या तो इसको यहां से जोड़ लीजिए या इसको यहां से जोड़ लीजिए, तो 103 और 8 कितना हो गया, 111, तो ये 111 24 हो गया इस तरीके से। और देखिएगा ये समझ में आया कि नहीं आया, पहले बताते चलो ये समझ में भी आया कि नहीं, ये क्लियर हुआ। जैसे यहां से हमने ले लिया, सपोज करिएगा 109 और 108 का गुणा। अब देखें हम आपको बताते हैं डायरेक्ट कैसे करेंगे। आप नौ अट्ठे बहत्तर कर लीजिए, अब इस 109 में ये 8 जोड़ लीजिए, 117 हो गया, ये आपका आंसर हो गया। जैसे आठ तीन चौबीस किया ये, अब 103 में 8 जोड़ दिया। जैसे यहाँ पे किया, यहाँ पे जैसे ही आपने देखा तो ये कितना हो गया, तीन सत्ते इक्कीस कर लीजिए। अब क्या कर लीजिए, इस 93 में ये जो 3 है यही तो घटाओगे आप, यही तो घटाओगे, तो 93 में 3 घटा दिया तो कितना हो गया, ये हो गया आपका 90। इसको थोड़ा सा ध्यान रखना है बस। हम बड़ा भी कर सकते हैं, इससे बड़ा भी कर सकते हैं, लाइक 113 इंटू एक सौ बारह कर दिया। सपोज करो इसका गुणा करना है आपको, सपोज कभी आपको इसका गुणा करना, तो जैसे ही आपने देखा ये प्लस तेरह ज्यादा है और ये बारह ज्यादा है, तेरह इंटू बारह है तो ये कितना हो जाएगा भाई, एक सौ छप्पन हो गया। एक सौ छप्पन का छप्पन रख लीजिए और एक कैरी कर लीजिए। 113 और 12 को जोड़ा तो 125 और एक पीछे से एक कैरी आया तो 126 हो गया। ये हो गया मल्टीप्लिकेशन 113 और 12 का।
जल्दी से बताइए ये भी क्लियर है? तो अगर हम इस पे एक दो Question देंगे, अब दोनों प्लस प्लस की जगह एक प्लस एक माइनस हो गया तब कैसे करेंगे वो बताते हैं आपको। पहले इस पे एक करके देख लो आप, पहले एक करके देख लो। 112 इंटू एक सौ आठ, जल्दी से बताओ इसका क्या होगा आंसर, बताओ इसका क्या होगा। जल्दी से आप आंसर बताएंगे इसका कि इसका आंसर क्या होगा। इसका आंसर बताएंगे जल्दी से कितना आएगा। कुछ लोग बता रहे हैं बारह पांच सौ छह, नितिन का आंसर आ रहा है क्या बारह पांच सौ छह? इसको प्लस बारह कर दीजिए और ये प्लस आठ है, तो बारह अट्ठे जैसे ही आपने देखा ये छियानवे हो गया। एक सौ बारह में आठ जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ बीस, यही आपका आंसर आ गया। ठीक है, अब हमने बात कर दी, जैसे सपोज करिए एक ले लिया 93 और एक ले लिया 107। बेटा अब इस ये थोड़ा सा बेहतर होगा अगर हमने बात इसकी कर ली तो। जैसे ही 93 अगर हम लोगों ने देखा तो 93 जो है वो 100 से 7 कम है और ये 7 ज़्यादा है। तो जैसे ही आपने सात सत्ते किया ये उनचास आया, लेकिन ये उनचास सौ में से कम करके रखेंगे। यहाँ यहाँ आपने क्या ये रख लिया और तिरानवे में सात जोड़ दिया, ये आपका आंसर हो गया। इस तरीके से जल्दी से बताइए ये समझ में आया? देखो अब धीरे धीरे मुझे लग रहा है लोगों का इंटरेस्ट कम हो रहा है, तो हम क्योंकि लोग कम हो रहे हैं धीरे धीरे से, तो देखिए कितनी अच्छी चीजें हम आपको बता रहे हैं और आप लोगों को उतना मजा आ नहीं रहा मुझे लग रहा। कितनी बेहतरीन चीज है कि आप कितने अच्छे से कितना तेज इसका मल्टीप्लाई कर सकते हैं। जैसे एक और 92 इंटू वन हंड्रेड थर्टीन कर दिया थोड़ी देर के लिए अगर आप समझेंगे तो, जैसे ही आपने थोड़ी देर के लिए समझा तो यहां से आठ ये कम है और ये तेरह ज्यादा है, तो तेरह अट्ठे एक सौ चार हो गया, माइनस का एक सौ चार हो गया, तो इसको दो सौ से घटा दीजिए, दो सौ से घटाया तो ये छियानवे हो गया है ना, दो सौ से घटाया तो कितना हो गया छियानवे। अच्छा यहाँ से एक छोटी सी गलती हुई है लास्ट वाले में, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे थोड़ी सी गलती हुई है कि आप जोड़ोगे तो तिरानवे और सात सौ होगा, लेकिन सौ में से एक सौ से आप घटा चुके हो तो ये जो आएगा ये निन्यानवे इक्यावन आएगा, नाइन नाइन फाइव वन। ये जब आप जोड़ोगे तो ये ऐसे ही जब आपने यहां से जोड़ा तो ये जैसे ही आपने किया तो एक सौ चार, बानवे और तेरह जोड़ा तो एक सौ पांच हो गया, लेकिन एक सौ पांच में से दो सौ आप निकाल चुके हो घटाने के लिए, भाई दो सौ से ही तो घटाया था तो दो सौ निकाल चुके एक सौ पांच में, तो ये एक सौ तीन बचा इस तरीके से।
इस तरीके से ये छोटी सी चीज है जो आपको याद रखनी है, अगर आप याद रखोगे तो बहुत फायदा रहेगा आपका। देखिए गणित इसीलिए बहुत अच्छी है क्योंकि इसमें टेक्निक्स बहुत अच्छी अच्छी होती हैं। अच्छा ये बात क्लियर हुआ आप लोगों को कि नहीं हुआ? नमस्ते बेटा, ये क्लियर हुआ कि नहीं क्लियर हुआ, जल्दी से बताओ। अगर हो गया हो तो हम लोग नेक्स्ट टाइप पे चलें। एक दो चीजें और छोटी छोटी सी बता देते हैं, एक दो छोटी छोटी सी चीजें और बता देते हैं। अच्छा ये वाला रिपीट करने के लिए बोल रहे हैं कुछ लोग। जैसे बेटा यहाँ पे कह दिया, थोड़ी देर के लिए समझना, एक मैंने ले लिया 88 और एक ले लिया मैंने थोड़ी देर के लिए 115, ये ले लिया, और हमें इसका मल्टीप्लाई करना है 100 के नियरेस्ट से। 100 के नियरेस्ट से अगर हम इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 12 कम है और ये 15 ज्यादा है, ठीक है, 12 कम और 12 और 15 का मल्टीप्लीकेशन माइनस का 180 आ जाएगा। अब इस 180 को 200 के साथ एडजस्ट करोगे तो 200 में 80 घटाया, 180 घटाया तो ये 20 आ गया, 20 आ गया। अब 88 में 15 जोड़ोगे तो ये आपका यहाँ से देखोगे 88 15 103 हो गया, 103 में 200 आप निकाल चुके तो बचा 101, ये आपका आंसर हो गया। भाई 200 में से तो 180 घटाया था, ये करना है बेटा। जल्दी से कमेंट जरूर करना, ये समझ में आया कि नहीं आया। नितिन 102 क्यों बता रहे हो भाई? 103 और 200 यूज किया था तो आप 101 बताओ ना, उस 2 से घटा के। हाँ हरवीर का ठीक है, ठीक है, आगे बढ़ रहे हैं। आगे अगर हम लोग बढ़ रहे हैं, जैसे सपोज करो आपको कभी ऐसे करना है कि चौंसठ इंटू पच्चीस करना है, एक्चुअल ये कठिन नहीं होता है। चौंसठ इंटू पच्चीस करना है, कभी एक सौ अट्ठाईस इंटू पच्चीस करना है, ये बड़े नंबर्स हैं। तो कभी जैसे 25 से आपको गुणा करना है तो 25 से गुणा करते टाइम ऐसे करके आप ध्यान दो कि आप इसको 4 से भाग देके 2 जीरो बढ़ा लो, इस तरीके से हो गया गुणा। इसको आप 4 से भाग दे लो, जैसे 4 तीन बारह, चार दूनी आठ, हो गया गुणा 3200। आप मल्टीप्लाई करके टाइम वेस्ट क्यों कर रहे हो अपना?
रमन बता रहा नहीं आया बेटा। रमन आपने बीच में मिस किया होगा, इस वजह से नहीं आया आपको। मिस अगर नहीं करते तो पक्का आता, और मुझे लग रहा है तुम बहुत देर बाद अभी दोबारा आए हो, क्योंकि बीच में कोई भी कमेंट था नहीं आपका। ये समझ में आया? ये जो बता रहा हूं आपको कि जैसे सपोज करो कि भी कभी आपको ये करना है कि पचहत्तर इंटू पच्चीस, ये हो जाएगा आराम से कि पचहत्तर इंटू पच्चीस बहुत कठिन नहीं है। आप क्या करो, इसको चार से भाग दे लो। जैसे ही आपने चार से भाग दिया, अठारह चौको बहत्तर बचा तीन, तो अठारह सौ पचहत्तर हो गया, ये खत्म। आप मल्टीप्लाई करोगे तो यही बनेगा आपका। इवन नंबर है, जैसे सपोज करो कि आपसे बता दिया गया कि छत्तीस, छत्तीस नहीं, अड़तीस इंटू पच्चीस क्या होगा। अड़तीस इंटू पच्चीस हमें पता है कि पच्चीस का पहाड़ा आता है तो हो जाएगा, लेकिन अगर आप अड़तीस को चार से भाग दोगे तो चार नेम छत्तीस बचा दो, दो बचा तो ये नौ सौ पचास हो गया, खत्म। ऐसे करके तो बहुत सारे लोग इस तरीके का यूज करते हैं। ऐसे ही जैसे यहाँ पे इसके साथ कर रहे हैं, ऐसे ही अगर आपको कभी एक सौ अट्ठाईस इंटू एक सौ पच्चीस करना है तो आप क्या करो, इसमें आठ का भाग देके तीन जीरो बढ़ाते हैं, तो ये सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस हो गया, सोलह इंटू तीन जीरो बढ़ा दीजिए, ऐसे करके। बताओ ये जो ये जो छोटी छोटी सी बातें बता रहे हैं, ये आपको समझ भी आ रही है कि नहीं आ रही है? चलिए देखिए, आज मैंने आपको बहुत सारे कैलकुलेशन के शॉर्टकट्स बताए, बहुत सारे कैलकुलेशन के शॉर्टकट्स बताए। तो अगर जितने लोग नए थे, पुराने थे, जो सारे अपने लोग थे, बहत्तर पच्चीस में रिपीट कर दीजिए बेटा। बहत्तर पच्चीस, बहत्तर पच्चीस कहाँ किया है मैंने? पचहत्तर पच्चीस। जैसे पचहत्तर पच्चीस किया, मान लीजिए बेटा पैंतीस पच्चीस किया। अब हमने क्या करना है, इसको चार से भाग देना, चार अट्ठे बत्तीस बचा तीन, तीन बचता है तो पांच पॉइंट सेवन फाइव होता है, तो आठ सौ पचहत्तर हो गया ये बेटा, इस तरीके से। ठीक है अंशी बेटा, समझ में आया? आप क्या करते हो, जब आप चार से भाग देते हो और अगर शेषफल एक बचता है तो पॉइंट टू फाइव रखते हो, शेषफल दो बचता है चार से भाग देने में तो पॉइंट फाइव रखते हो, और अगर तीन शेषफल बचता है तो हम सीधे पॉइंट सेवन फाइव रख देते हैं, और वहीं से अपना क्या हो जाता है, Question सॉल्व हो जाता है ये इस तरीके से। जैसे सपोज करो यहाँ पे सत्ताईस इंटू पच्चीस कर रहे हैं हम लोग, अब सत्ताईस इंटू पच्चीस कर रहे हैं तो चार से भाग दिया, चार छंग चौबीस बचा तीन, पचहत्तर रख दिया, तीन बचा तो छह सौ पचहत्तर हो गया।
अच्छा, पहले जितने लोग आज लाइव थे वो लोग ये जरूर बताएं सारे लोग कि आज की क्लास करके उनको लगा कैसा, मतलब कुछ अगर अच्छा लगा है, कुछ इंप्रूवमेंट चाहिए तो वो बता दीजिए। और क्योंकि आज हम लोगों ने क्लास की है कैलकुलेशन की, लेकिन आगे कैलकुलेशन की जगह हम लोग किसी चीज का सेट पेपर या इन सब तरीकों के पे काम करेंगे। हेलो संदीप भाई, जल्दी से बताइए कैसी लगी आज की क्लास आप लोगों को। और जो भी होना चाहिए ऑर्गेनिक होना चाहिए, सच सच ही बताना। थैंक यू भाई संदीप, है ना। अब आगे से, क्योंकि अभी हम लोगों ने आज कुछ भी क्वेश्चन नहीं किया है, कुछ भी ये नहीं किया है कि हम आपको ये बता दें कि आज हमने शॉर्टकट्स Questions कराए हैं, आज ऐसा कुछ नहीं कहा है। अब, अब हम क्या करेंगे, धीरे धीरे आपके अभी क्योंकि दिल्ली पुलिस का पेपर लगा हुआ है तो काफी बच्चों की मांग यह है कि हम दिल्ली पुलिस के सेट पेपर्स पे काम करें, ऐसा कुछ काफी बच्चों का मानना है। क्योंकि ये मेरी पहली लाइव क्लास थी तो मैं ये भी चेक करना चाह रहा था कि वो एक्सपीरियंस कैसा होता है। अभी तक इससे पहले कभी हमने लाइव क्लास ली नहीं, तो एक एक्सपीरियंस भी देखना चाह रहे थे कैसा होगा और बच्चों के साथ कम्युनिकेशन कैसा होगा, वो बहुत जरूरी था, तो वो एक बार मैंने देखना चाहा। अच्छा, हरवीर कह रहे हैं वीक में एक बार कैलकुलेशन की क्लास। हरवीर बिल्कुल आपकी, आप जो बता रहे हैं उस पर काम जरूर कराया जाएगा, है ना। तो दिल्ली पुलिस के सेट पेपर करवाने की जो बात हो रही है हम लोग उसी पे काम करेंगे, ठीक है। तो आज के लिए हम लोग इतना ही रखेंगे। आ, अगर आप लोगों को आज की क्लास पसंद आई हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में जितना हो सकता है उतना शेयर करिए और लोगों तक पहुंचाइए। आज जो क्लास थी, आगे आने वाली क्लासेस में हमारी कोशिश ये रहेगी कि जैसी आज की क्लास थी उससे बेहतर और बेहतर क्लास हम आप तक पहुंचाएं। तो thank you, thank you very much, good night, take care.